हेलो दोस्तो नमस्कार आज मैं आपलों को बताने वाला हूं मोली के कुछp स्थान और मुली का उत्रत्त अस्थान कहां है मुली का उत्पत्यस्थान यूरोप यूरोप इसे पाद आपका है दूसरा ать कि जरत रूपा अंत्रड हैानि मुली जो है जरत All कर्मा इसे पॉ perlu फिर सकी वाला का तीस्रा 5 उप्युगत पतमान यानि मुली के लिए मुली त्यार ऊने के लिए उसका उप्युगत पामान है वह 10 से 15 थी दस से 50 अपस सेंटीरों दो इसका ताक मानट चाहिए मुली त्यार होने के लिए उसको च्वासकता होती है 10-15 85 cm इसके बाद आपका चोथा पॉइंट है छोथे पॉइंट में की मुलि की जड़ों को त्यार करना जो मूली की जड़ों है जड़े हैं उसको बीज उत्पादन है तो तयार करना क्या कहलाता है इस टेकलिंग क्या कहलाता है इस टेकलिंग मुली की जड़ों को बीज उत पाधन है तो त्यार करना इस टिख्लिंग कहलाता है फिर इसके बाद आपका फाशवाँ पॉइंट है कि बीजदर तो बीजदर इसकी है 9-11 किलोग्राम प्रतिफ केश्टेर 9-11 किलोग्राम प्रति हेक्टेर मूली का बीज़दर नौ से ग्यारा किलोग्राम प्रती हेक्टेयर है फिर इसके बाद आपका है छठा पॉइंट छठे पॉइंट में है कि पी एज मान नहीं मूली का पी एज मान कितना होता है तो साड़े पांच से साड़े छे देखे पांच पॉइंट पांच से लेकर 6.8 है इसका पी एज मान होता है मूली का पर उसके बाद कुछ इसके अलावा दी निचे कुछ मूली के ने प्रकारले कि Hindi होती है धो मूली दो प्रकार हुए एक पहला आपका एस्यन मूली और दूसरा आपका औरaltet भो पांध से इसन मूली में जो उसकी अवद्या आपका European मुली का परिपक्ता जो अवद होती है वो 25 से 30 दिन की होती है यानि वो 25 से 30 दिन में पक कर तयार हो जाती है और इसमें जो ACN मुली है इसकी जो उपज होती है 15 से 20 टन प्रती हेक्टेर होती है इसकी क्या होती है 15 से 20 टन प्रती हेक्टेर होती है ASEAN मुली की उसके बाद जो यूरूपेन मुली है उसकी उपज होती है पांच से साथ टन प्रती हेक्टेर होती है तो हमने आज मुली के बारे में कुछ जाना आज के बस इतना बिसल के दिन अगले वीडियो में अगर हमारे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों